एपिसोड नंबर 268 की स्टार्टिंग होती है और फूजिन चेन ब्लश कर मन में कह रहा होता है, अरे नहीं। और फिर वो उसके क्लोज जाते हुए कहता है, यान, अब मैं देखना चाहूँगा कि आगे तुम अब क्या करती हो। फिर वो उसके एकदम क्लोज जाता है और उसके नेक पर बाइट करने लगता है और मन में कहता है, ड्रेस हर एक चीज़ को बहुत ही ज़्यादा खास बना देती है। और वहीं यान कांपते हुए कहती है, नहीं फूजिन चेन, रुक जाओ, मुझे बहुत ही ज़्यादा इचिंग हो रही है। और फिर फूजिन चेन कहता है, यान अभी अभी तो मैंने शुरुआत की है और तुम पहले ही हार मानना चाहती हो और मैं पूरी रात भर तुम्हें किस करूँगा क्योंकि तुम कई दिनों तक मुझसे अलग रहूँगी और अब तुम इसके लिए तैयार हो जाओ। और ये कहते ही वो उसे दोबारा किस करने लगता है और वहीं यान हाँफते हुए कहने लगती है, फूजिन चेन, क्या अब तुम गुस्सा होना बंद कर सकते हो? तब फूजिन चेन कहता है, बेवकूफ़ लड़की, मैं तो बस तुमको चिढ़ा रहा था और मैं तुमसे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं हूँ। ये सुन यान खुद से उसे दूर धकेलते हुए कहती है, क्या मैंने ये ड्रेस इसलिए पहनी ताकि मैं तुमको सेटिस्फाई कर सकूँ और तुम मेरे साथ मज़ाक कर रहे थे? और क्या तुम ये बात जानते हो ये ड्रेस पहनना कितना ज़्यादा एम्बेरसिंग है? फिर फूजिन चेन कहता है, ठीक है यान, मुझे माफ़ कर दो, लेकिन अब जबकि तुमने पहले ही इस ड्रेस को पहन लिया है तो तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है? फिर यान कहती है, तुम चलो ठीक है, जो भी हो। तभी फूजिन चेन यान को किस करता है और उससे कहता है, तो क्या यान तुम्हारी हाँ है? यान तुम हमेशा ही अपनी असली फीलिंग्स बाहर लाने में बहुत ही ज़्यादा हिचकिचाती हो, लेकिन यान मुझे लगता है कि ये सब बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होगा। और फिर फूजिन चेन उसे अपने पास खींच उसे किस करने लगता है और वहीं यान ब्लश कर मन में कहने लगती है कि ये हाथ मेरी बॉडी पर आग लगा रहे हैं और अब मैं कुछ नहीं कर सकती। भी ड्रेस नीचे गिरती है और वो उससे कहती है, फूजिन चेन कल मेरी फ़्लाइट है। तो फूजिन चेन उससे कहता है, यान तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुमको थकाऊँगा नहीं। और फिर सीन शिफ्ट तरह में नेक्स्ट डे की मॉर्निंग दिखाई जाती है जहां फूजिन चेन यान से कह रहा होता है, यान सुबह के आठ बज चुके हैं और अब जागने का समय हो गया है, उठ जाओ। फिर यान उसे धकेलते हुए कहती है, नहीं फूजिन चेन, मैं थोड़ी देर और सोना चाहती हूँ। उसे इस तरह देख फूजिन चेन मन में कहने लगता है, वो सच में कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है और ऐसा लग रहा है कि कल मैंने उसे थका दिया। ठीक है तो अब मैं उसके लिए बैकपैक कर दूंगा। और फिर सीन शिफ्ट तरह में कुछ समय बाद का समय दिखाया जाता है जहां यान सोकर उठ जाती है और फोन चेक करती है और चिल्लाती हुई कहती है, अरे नहीं, सुबह के दस बज गए और अभी तक तो मैंने अपना बैकपैक भी नहीं किया, अब मैं क्या करूंगी। फिर यान तुरंत भागते हुए बाहर आती है और चिल्लाते हुए कहती है, अरे नहीं, अब मेरी फ्लाइट मिस हो जाएंगी। वहीं फूजिन चेन उससे कहता है, यान मैंने पहले ही तुम्हारा बैकपैक कर दिया है और तुम जाते हुए नाश्ता कर सकती हो, तुम जल्दी से जाओ और जाकर शावर ले लो, मैं तुमको एयरपोर्ट तक छोड़ दूंगा। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 268 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।